Shri Nand Kumar Kashyap, Narendra Kashyap.
धन्यवाद महोदय, आपने मुझे राष्ट्रीय design संस्थान विधेयक 2013 पर बोलने का अवसर प्रदान किया और इस विधेयक के कारण और उद्देश्य को पढ़ के निश्चित तौर से ऐसा लगा कि माननीय मंत्री जी का इरादा इस संस्थान की अहमियत को और ज्यादा सशक्त बनाना है। और विधेयक के माध्यम से जो एक मांग की गई है, अहमदाबाद के इस राष्ट्रीय design संस्थान को राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित करने के संबंध में पहले भी पूर्ववर्ती सरकारों में भी हमारे देश के बहुत सारे संस्थान को राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित कराने के लिए इस हाउस में विधेयक पास हुए
Oh, one more is there.
और सदन ने उस पर कहीं ना कहीं आम सहमति के माध्यम से इन संस्थानों पर विचार भी किया और संभवतः इस विधेयक पर भी विचार होगा और इसलिए भी विचार होगा चूंकि ये संस्थान design के क्षेत्र में graduate, post graduate, degree, diploma हासिल करने वाले नौजवानों को कुछ ना कुछ नया और कुछ ना कुछ अच्छा करने के लिए प्रेरित करेगा। लेकिन एक दो तीन चीजें उपसभापति जी आपके माध्यम से माननीय मंत्री महोदय से जरूर जानना चाहता हूं कि राष्ट्रीय महत्व की संस्था का विधेयक पास होने के पीछे या पास होने से क्या इसमें और अधिक नौजवानों को इस साइड में एजुकेशन लेने की अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी? और नंबर दो, एक आशंका भी व्यक्त करना चाहता हूं आपके माध्यम से कि अमूमन कई ऐसे संस्थान इस सदन में राष्ट्रीय महत्व के संस्थान घोषित हुए जिनमें आरक्षण की व्यवस्था कहीं ना कहीं प्रभावित हुई है।
उपसभापति महोदय, माननीय मंत्री महोदया कृपया अपने उत्तर में इस बात को स्पष्ट करने की कृपा करेंगी कि इस संस्थान में जो फैकल्टी है, जो कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, और खास तौर से वो वर्ग, वो तबका जिसको भारतीय संविधान में आरक्षण की व्यवस्था के आधार पर नियुक्तियां मिलती हैं या मिली हैं, क्या इस रिजर्वेशन पॉलिसी पर इस संस्थान के बनने से कोई कुप्रभाव तो नहीं पड़ेगा? क्या बढ़ती प्रक्रिया में रिजर्वेशन की पॉलिसी को कमजोर करने या समाप्त करने का कोई इरादा तो सरकार का नहीं है? एक तो ये स्पष्टीकरण हम चाहेंगे। और दूसरा उपसभापति महोदय, ये बात ठीक है कि अहमदाबाद का ये संस्थान देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसके लिए सुविधाएं बढ़ें, इसका स्टेटस बढ़े, इससे देश के नौजवानों को लाभ मिले, लेकिन क्या वीकर सेक्शन के लोगों को भी समान रूप से शिक्षा का अवसर प्रदान करने की कोई नीति, कोई इरादा माननीय मंत्री महोदय इस विधेयक में रखती हैं? क्या और दूसरे संस्थानों में जिस प्रकार से, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट के संस्थान हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज हैं या और दूसरे कॉलेजेस हैं, जिस प्रकार से प्रांतीय और केंद्रीय विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में, संस्थानों में एससी, एसटी, ओबीसी के लोगों को एजुकेशन के अवसर प्रदान करने के लिए आरक्षण की व्यवस्था को लागू किया गया है, क्या इस संस्थान में भी माननीय मंत्री जी ये सुनिश्चित करेंगे कि एससी, एसटी, ओबीसी के स्टूडेंट्स को इस संस्थान में आरक्षण के उसी अनुपात में प्रवेश देकर क्या उनको भी अवसर प्रदान करने की कोशिश करेंगे? महोदय, तीसरी बात कह के बात को अंत कर रहा हूं। हमको मालूम है कि एनआईडी जैसे संस्थान हमारे देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन इनकी संख्या हमारे देश में इतनी कम है कि चाहते हुए भी बहुत सारी प्रतिभाएं, बहुत सारे छात्र, बहुत सारे नौजवान अवसर प्राप्त नहीं कर पाते, अवसर नहीं मिल पाता है सीटों की कमी से, संस्थानों की कमी से। और मैं इस बात को कहने के लिए बहुत विनम्रता से इस बात की इच्छा रखता हूं कि उत्तर प्रदेश आबादी की दृष्टि से भारतवर्ष का सबसे बड़ा प्रदेश है। माननीय मंत्री जी, आप सत्ता में आए हैं, देश के लोगों ने आप पे भरोसा किया है, उत्तर प्रदेश ने आपको भारी समर्थन दिया है, तो क्या उत्तर प्रदेश के जिन लोगों ने आपको भारी समर्थन देके सत्ता में लाने में आपको यहां भेजा है, क्या उस प्रदेश में भी आप अहमदाबाद जैसा संस्थान बनाने पर विचार करेंगे? मैं चाहता हूं कि इसकी घोषणा भी अगर सदन में हो तो शायद हमारे नौजवानों को और ज्यादा अवसर प्रदान होंगे और Uttar Pradesh जैसा बड़ा प्रदेश भी इन एजुकेशन के साथ अपने आप को जोड़ सकेगा।
Okay. Thank you. Okay okay. All right.
आपने मुझे अवसर दिया, आपका धन्यवाद करता हूं।
Okay, धन्यवाद।
माननीय मंत्री महोदय इस पर निर्णय लेंगी, उनका भी धन्यवाद करूंगा।
धन्यवाद।
मेहरबानी।
धन्यवाद।